abies nigra stomach आमाशय से रिलेटेड कई प्रकार के बीमारियों में वर्क करता है। यह medicine stomach के mucous membrane पर कार्य करती है और digestion problem को ठीक करता है। यह उन रोगों को ठीक करने में भी प्रयोग किया जाता है जहां बूढ़े लोगों में होने वाले heart disease और साथ में भूख न लगता हो तो abies nigra 30 to 200 power का medicine इस्तेमाल करना चाहिए। चाय तंबाकू के कारण उत्पन्न रोग, कब्ज और शरीर के बाहरी रोम छिद्रों में होने वाले दर्द को ठीक करने में abies nigra देनी चाहिए। बहुत अच्छा फायदा करता है।
Subscribe to my channel.
Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
पेट से रिलेटेड सिम्टम में रोगी को ऐसा अनुभव होता है कि उसके पेट के ऊपरी भाग में कोई अंडे के समान चीज अटकी हुई है जो ना बाहर आती है और ना अंदर जाती है, और खाना खाने के बाद पेट में दर्द होता हो तो उसका उपचार abies nigra से करना चाहिए। पीठ के निचले भाग और कमर में दर्द हो रहा हो तो भी abies nigra से उसका ट्रीटमेंट करना चाहिए। बुखार के लक्षण में रोगी को बुखार के साथ साथ गर्म और ठंड का बारी बारी से अनुभव होना जैसे मलेरिया में होता है और पेट में दर्द हो तो abies nigra देनी चाहिए। लेडीज प्रॉब्लम में स्त्रियों में मेंस्ट्रुअल साइकिल बंद रहना या देर से आना, सांस लेने में कठिनाई होना लेकिन सांस छोड़ने में आसानी होना, इस प्रकार के लक्षणों में भी abies nigra देनी चाहिए। बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है।